हाय दोस्तों, कैसे हैं आप? हम उम्मीद करते हैं आप अच्छे होंगे, आपकी तैयारी अच्छे से चल रही होगी। आज हम फिर एक नई क्लास के साथ हाजिर हैं। जैसा कि हमारा चल रहा था अनुपात समानुपात, ये अनुपात समानुपात की हमारी दूसरी वीडियो होगी। और पहली वीडियो में हमने आपको पांच होमवर्क दिए थे घर से करने के लिए। हम उस होमवर्कों से ही अपनी क्लास की शुरुआत करते हैं और फिर आगे देखते हैं कि और कैसे कैसे क्वेश्चन आपके अनुपात समानुपात से आपकी परीक्षाओं में आते हैं। एक दिन का गैप हो गया, मैंने वीडियो आपको नहीं दे पाएगा, उसका कारण ये था कि मेरी तबीयत थोड़ी गड़बड़ है। ठीक है, तबीयत तो अभी भी गड़बड़ है, लेकिन कोशिश कर रहा हूँ कि आपके लिए कुछ कर पाऊँ। ठीक है दोस्तों, देखते हैं तो आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। और पिछली क्लास में जो आपको मैंने ये पांच क्वेश्चन दिए थे, इनका थोड़ा सा हम <clears throat> छूट गया था मेरा ना, इसको ले लेते हैं थोड़ा सा, आइए देखते हैं। तो ये मेरा पहला क्वेश्चन है जिसमें दिया था कि ए बी सी करके दिया हुआ था और ए और डी का अनुपात पूछ रहा है, मतलब पहले और अंतिम का यदि अनुपात पूछता है, ढेर सारे अनुपात देके। तो मैंने आपको वहाँ बता रखा था, क्या बता रखा था, इनका मल्टीप्लाई आप कर लीजिए, दो बटे तीन मल्टीप्लाई चार बटे पाँच और फिर मल्टीप्लाई आपको कितना दस बटे नौ। यहाँ से हम काट लेते हैं तो तीन से तो कोई कट नहीं रहा, पाँच से कटेगा पाँच दूना के दस। ठीक है, तो यहाँ पर आपका आंसर आता नज़र क्या आ रहा है कि दो चौको आठ दूना के सोलह और नौ त्रि सत्ताईस। तो यहाँ पे आंसर आपका आ जाएगा सोलह संबंध सत्ताईस, आपका आंसर बी सही हो जाएगा, ए और डी में अनुपात आपका हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन की बात करिए तो यहाँ पे दिया हुआ था मिश्र अनुपात बताना। मिश्र अनुपात या संयोगानुपात आपको बता दिया गया था किसे कहते हैं। जो अनुपात दिया गया इनका आपस में मल्टीप्लाई केवल कर दीजिए तो जो अनुपात बन के आएगा वो मिश्र अनुपात या संयोगा अनुपात होगा। तो दोस्तों यहाँ से पाँच से पाँच कटता नजर आ रहा है, दो तिहाई छः हो जाएगा, तीन तिरी के आपका कितना हो जाएगा नौ, और तीन से तीन भी कट जाएगा तो एक संबंध क्या आ जाएगा एक, ऊपर कुछ नहीं बचा तो एक, नीचे कुछ नहीं बचा तो एक, एक संबंध एक, मतलब विकल्प number C of the right answer था। दोस्तों यहाँ पर दिया था तीन, ए संबंध बी और बी संबंध सी दे करके ए बी सी का अनुपात पूछा था, तो मैंने आपको बताया था कि उल्टा एन मेथड या फिर आप फिलअप करके भी कर सकते थे। जैसे पाँच संबंध यहाँ पे सात हो गया और यहाँ पे दिया आपका चार संबंध है तीन, बी और बी में संबंध है, बी और सी में उल्टा एन मेथड में मैंने ऐसे बताया था। चार पच्चीस बीस को शून्य कर लेंगे और चार सत्ते यहाँ पे अट्ठाईस आ जाएगा और सात तरीके आपका इक्कीस आ गया। दोस्तों ये क्वेश्चन को बहुत ध्यान से देखने की ज़रूरत थी क्योंकि आप देखें आपको क्रम से मिलना चाहिए। ए और बी का अनुपात दिख रहा है एक संबंध है दो, बी और सी का अनुपात दिख रहा है तीन संबंध है चार, लेकिन यहाँ पे दे दिया डी और सी का अनुपात। किसका अनुपात दे दिया डी और सी का, तो इसे बना लेंगे सी संबंध है डी, पलट देंगे तो मान अनुपात भी पलट जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा छः संबंध पाँच। अब इसको अगर आप बर्फी कटिंग से करना चाहते हैं तो बर्फी कटिंग से कर लीजिए। एक संबंध दो हो गया, तीन अनुपात यहाँ पे चार हो गया और यहाँ पे अब हो जाएगा छः अनुपात पाँच। तो जब तक ये सीरियल वाइज नहीं रहेगा तब तक आपका आंसर गड़बड़ा जाएगा ना। तो छत्री अठारह कम अठारह यहाँ पे नज़र आ रहा है, ये कर लेंगे दो तिहाई छः त्रि, दो तिहाई दो तिहाई छः छः छत्तीस हो जाएगा और यहाँ से आपका दो चौक को आठ छक्के अड़तालीस, दो चौक को आठ छक्के अड़तालीस, फिर दो चौक को आठ पचे चालीस। समझ रहे होंगे आप, पहले ऐसे मल्टीप्लाई कर लिया, फिर ऐसे ऐसे, ये तीनों का, फिर ये तीनों का, फिर लास्ट में तो ये आपका आंसर नज़र आ रहा होगा। अगर नहीं आ रहा होगा तो कट रहा है सब दो से, काट दीजिए। ये हो जाएगा नौ, ये हो जाएगा कितना आपका अट्ठारह, और ये आपका कितना हो जाएगा चौबीस, और ये हो जाएगा आपका बीस। तो नौ अठारह चौबीस बीस कहाँ दिख रहा है, नौ अठारह चौबीस बीस, विकल्प number C is the right. तो सी इज़ द आपका क्या हो गया था, राइट आंसर हो गया। ठीक है दोस्तों, आगे आ जाते हैं, आगे वाले क्वेश्चन में देख लेते हैं दोस्तों। तो अगला क्वेश्चन आपका पांचवा है। पांचवें में कह रहा है कि चार संबंधी पांच संबंधी सात का व्युत्क्रमानुपाती, व्युत्क्रमानुपाती के लिए आपको क्या बताया गया था कि जिसका अनुपात निकालना है उसको छिपा लीजिए। पहले का निकालना है तो फिर पहले वाले मान को छिपा लीजिए, पाँच सात पैंतीस जितना बचा उसका मल्टीप्लाई कर दीजिए। दूसरे का निकालना छिपा लीजिए, चार सत्ते हो जाएगा अट्ठाईस, और तीसरे का निकालना इसको छिपा लीजिए, पाँच चौको हो जाएगा बीस। ये आपका आंसर नज़र आ रहा होगा कहीं पैंतीस अट्ठाईस बीस, पहला विकल्प आप द राइट है। तो इस तरह से आपके होमवर्क दिए गए थे दोस्तों, बहुत आसान तरीके से आप जब समझ पाए होंगे तो कर भी पाए होंगे। और मैं उम्मीद करता हूं कि आज की क्लास जब हम शुरू करेंगे तो इन चीज़ों का अगर उपयोग करेंगे तो ये चीज़ें आप बढ़िया से वहाँ पे उपयोग कर पाएंगे। हाँ तो दोस्तों देखिए, आज के लिए कुछ क्वेश्चन है और आज की क्लास शुरू करेंगे। मैंने कहा कि पीछे जो हमने सिखाया है उसका उपयोग करना है हर क्लास में। आज की जो पहली हम क्वेश्चन लेने जा रहे हैं, जो पहला हमारा क्वेश्चन होगा उसमें सारा बायोडाटा हम देखेंगे। बहुत बढ़िया से पहले क्वेश्चन को समझने की कोशिश करेंगे और बहुत अच्छे से आप समझिएगा, बहुत ध्यान दे करके, क्योंकि पहले ही क्वेश्चन में जो पूछा हो तो हम बताएंगे, उसके अलावा सारी जानकारी बताएंगे जो आगे आने वाले क्वेश्चनों या आगे आने वाले और क्वेश्चनों में उपयोग होगा। जैसे देखिए, एक व्यक्ति के पास चौबीस हज़ार रुपये थे। एक व्यक्ति है कोई, उसके पास कितना रुपये है, चौबीस हज़ार रुपये है, जिसे वह ए बी सी तीन लोग हैं, जैसे ए संबंधे बी संबंधे सी, मतलब ये तीन लोगों में वो बांट रहा है, पैसे को एक अनुपात में बांट रहा है, पाँच संबंधे तीन संबंधे चार, इस अनुपात में बांट रहा है। किसी को पाँच दे रहा है तो किसी को तीन, तो किसी को चार। ये रुपया नहीं है, ये Ratio है, ध्यान दीजिएगा। जब ये कभी Ratio दे करके आपको किसी वैल्यू को बांटने के लिए कह दे, इस वैल्यू को इस Ratio में बांटने के लिए कह दे, तो आप करना क्या कि आप इस Ratio का सम कर लेना, योग। इस Ratio का क्या कर लेना है आप, योग, अनुपात का योगफल कर लेना। क्या कर लेना, अनुपात का योगफल कर लेना। लिखने वाली बात है नहीं है, बट आप मैं लिख दे रहा हूँ, अनुपात का योगफल कर लो, पाँच तीन आठ चार बारह, कितना योगफल आ गया, बारह आ गया। इस योगफल से आप इसमें भाग दे देना। <clears throat> बारह अनुपात है ना, तो बारह अनुपात का मान आपका कितना है, चौबीस हज़ार रुपये है, ये आपको भी पता है, क्वेश्चन में दिया है। तो एक अनुपात का मान क्या निकाल लोगे, यहाँ से काट लोगे, बारह दूना के चौबीस, तो ये हो जाएगा दो हज़ार रुपये। अब ध्यान देना, जैसे ही आपने एक अनुपात का मान निकाल लिया तो अब आपसे कुछ भी पूछे, जैसे क्या क्या पूछ सकता है, संभावना क्या, पहले जैसे कि यहाँ पे पूछा ए को कुल कितने रुपये मिले, तो ए का अनुपात देखिए पाँच, इसका मतलब आपसे पूछ रहा है ए का मतलब पाँच का मान पूछ रहा है, पाँच का तो पाँच का गुणा कर देंगे तो पाँच दूना के दस और तीन सोना चिपका दिया तो दस हज़ार, तो ए को कितना मिला दस हज़ार। कल के रेट में बी का भी पूछ सकता है तो कोई बात नहीं, बी का पूछ दे, बी का पूछ देगा तो बी का अनुपात क्या है तीन, तो तीन का गुणा कर देंगे, तीन दूना के छः, छः हज़ार। कल के डेट में आपसे सी का भी पूछ सकता है, सी का क्या है चार, तो अगर चार का पूछ देगा तो चार दूना के क्या हो जाएगा आठ हज़ार।
तो ये तो पता चल गया अलग अलग। आगे के सवालों में हो सकता है कभी इसने पूछ दिया कि ए और बी का मान बताओ, ए और बी को मिला के कुल कितना रुपये मिले, क्या बोलेगा, ए और बी को मिला के कुल कितना है, मतलब आपको क्या पूछ रहा है, ए और बी, मतलब ये ए है ये बी, तो पाँच तीन कितना हो गया आठ, उनके अनुपात को जोड़ दीजिएगा। क्या करिएगा, उनके अनुपात को जोड़ दीजिएगा। तो मतलब उनके अनुपात को जोड़ देंगे तो एक अनुपात का मान दो हज़ार है और दो आठ अनुपात का मान क्या हो जाएगा, सोलह हज़ार रुपये। आवाज़ थोड़ी अच्छी दोस्तों नहीं निकल रही है, तबीयत नहीं ठीक है, दिक्कत में हूँ, लेकिन <clears throat> मन नहीं कर रहा था वीडियो बनाने का, लेकिन सोचा कि नुकसान हो जाएगा अगर मैं नहीं बनाऊँ तो जो मैं कहा हूँ वो कर नहीं पाऊँगा, इसलिए मैंने सोचा कि वीडियो बना के आपको देता रहूँगा लगातार, तो आप भी वर्क करते रहेंगे, इसीलिए जानबूझ के थोड़ा सा प्रेस दे के बना रहा हूँ। आवाज़ थोड़ी अच्छी नहीं जा रही होगी तो उसे मैनेज करिएगा आप लोग। इसके आगे बोल सकता है कि ए और सी, क्या बोल सकता है, ए और सी के रुपयों में कितने का अंतर है, मतलब ए माइनस सी, यही तो पूछ रहा है। ए माइनस सी का मतलब जो बड़ा होगा उसमें से, तो ये में अनुपात जो बड़ा है उसमें से घटा लेंगे। जैसे पाँच इसका है, चार इसका है, तो पाँच में से चार गया एक, मतलब आपको एक अनुपात का मान, तो एक अनुपात का मान तो दो ही हज़ार है, समझ रहे हैं। तो आपसे एक अनुपात दे करके एक वैल्यू को बांटने के लिए कह दे तो कुछ भी पूछे उसमें, दो लोगों का योग पूछे, दो लोगों का अंतर पूछे, तीनों लोगों का योग पूछे, तीनों लोगों का अंतर, दो दो लोगों का अंतर पूछे, या एक एक लोगों का मान पूछे, कुछ भी पूछे, आप एक अनुपात का मान निकालने के बाद सारे मान निकाल लेंगे। और एक अनुपात का मान कैसे निकालेंगे, जो तीनों का अनुपात दिया हुआ उससे जोड़ करके पूरे मान में क्या करिएगा, भाग दे दीजिएगा, तो एक अनुपात का मान आपका निकल आएगा। तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ ये बात आप समझ गए होंगे। अब आगे के क्वेश्चनों को हम बहुत तेज गति से लगाएंगे अपने पीछे पढ़े गए नियमों के आधार पे। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। दूसरे क्वेश्चन में दिया है एक त्रिभुज की परिमाप। त्रिभुज का परिमाप क्या होता है दोस्त, ये त्रिभुज होता है। त्रिभुज के परिमाप का मतलब होता है इसकी तीनों भुजाओं का योग, तीनों भुजाओं का योग मतलब तीनों भुजाओं का ये योग दिया हुआ है ना, पाँच बावन, तीनों भुजाओं का योग क्या है, बावन है, मतलब तीन लोगों का योग है, मतलब तीनों भुजाओं का जोड़ है, ठीक है। इसकी भुजाओं का अनुपात एक संबंध दो, एक बटे दो अनुपात एक बटे तीन अनुपात एक बटे चार है। तो कह रहा है सबसे बड़ी भुजा है, तो भाई ये अनुपात ही अच्छा नहीं दिया ना, ये बटे में है, इसे सही अनुपात में हम बदलने के लिए क्या करते हैं, एलसीएम ले लेंगे। पहला काम बताया था, जब मैं आपको पिछली वीडियो में बताया था व्युत्क्रमानुपाती, जब व्युत्क्रम कर दिया था तो फिर मैंने क्या किया था वहाँ पे एलसीएम लेकर के ऐसे काम को किया था। तो एलसीएम लेंगे तो दो चार और तीन का, दो तीन चार का एलसीएम जो आएगा बारह आएगा। एलसीएम कितना आ जाएगा बारह। इसमें हम भाग देंगे बारह में तो छः बार तो छः एक कम छः, तीन से भाग देंगे बारह में तो चार बार तो चार एक कम चार, और चार से भाग देंगे बारह में तो तीन। ये आपका आ जाएगा तीनों भुजाओं में अनुपात। तीनों भुजाओं में क्या आ जाएगा अनुपात। मैंने अभी क्या कहा कि किसी भी चीज़ को अगर तीन लोगों में बांटा गया है तो तुरंत हम क्या करेंगे, अनुपातों का जोड़ इस मान के बराबर हो जाएगा। छः चार दस तीन तेरह, मतलब तेरह अनुपात बावन के बराबर है, तो यहाँ पे काट देंगे चार और एक अनुपात का मान कितना आ जाएगा चार। पूछा क्या है दोस्तों, सबसे बड़ी भुजा, तो सबसे बड़ी भुजा यहाँ पे सबसे बड़ा अनुपात देगा और सबसे बड़ा अनुपात आपका छः है। यहाँ पे पूछा सबसे बड़ा, सबसे बड़ी भुजा आपसे पूछा है तो सबसे बड़ी भुजा सबसे बड़ा अनुपात देगा, छह चौक को क्या आ जाएगा चौबीस सेंटीमीटर में तो सेंटीमीटर, मीटर है तो मीटर। आइए दोस्तों देखते हैं <clears throat> तीसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन दोस्तों दिया कि छत्तीस सौ रुपया, क्या दिया है, छत्तीस सौ रुपये को एबीसी में इस प्रकार बांटा गया, एबीसी में बांटा गया, लेकिन देखिए किस प्रकार से बांटा गया ये बता रहा है। ए का एक बटा तीन, तो ए का एक बटा तीन का मतलब क्या हो जाएगा, ए बटा तीन, बी का तो बी बटा चार और सी का पाँच, तो इतना आपस में बराबर है, तो मैंने सब में क्या कर दिया, बराबर का चिन्ह लगा दिया। मैंने ऐसा आपको बताया है कि इस प्रकार से दिए और कोई कहे कि ए संबंधे बी संबंधे सी का मान बताइए, तो आप तुरंत जो नीचे वाली वैल्यू है ये अनुपात में लिख देना, तो यह आ जाएगा तीन संबंधे चार संबंधे पाँच हो जाएगा ए बी सी में अनुपात। जब आपने अनुपात सही निकाल लिया तो अब बांटना तो काफ़ी आसान हो गया ना। अनुपातों का जोड़ इस वैल्यू के बराबर होगा तो तीन चार सात पाँच बारह, बारह अनुपात आपका छत्तीस सौ के बराबर हो जाएगा। तो एक अनुपात का मान बारह तिहाई छत्तीस क्या आ जाएगा तीन सौ, एक अनुपात का मान तीन सौ। पूछा क्या आपसे है, पूछा है कि ए की कुल कितने रुपये मिला, ए को कुल कितने रुपये मिला, तो ए का अनुपात देखेंगे, ए का अनुपात तीन है तो तीन का मान पूछ रहा है, ए का मान मतलब तीन का मान पूछ रहा है, तो एक का मान तीन सौ है, तीन का मान क्या हो जाएगा तीन गुणे तीन सौ, इसको आप कह लेंगे दोस्तों कितना नौ सौ। आइए क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं दोस्तों। एक व्यक्ति के पास अठारह हज़ार दो सौ रुपया, कितना अठारह हज़ार दो सौ रुपया एक व्यक्ति के पास दिया गया है, जिसे वह एबीसी में इस प्रकार विभाजित करता है कि ए का तीन गुना तो तीन हो जाएगा ए का तीन गुना, और बी का सात गुना तो सात भी हो जाएगा, और सी का सात गुना वो भी सात सी है। ठीक है, तो यहाँ से ऐसा मैंने आपको बताया था पिछले वीडियो में कि ऐसा दिया गया हो तो डायरेक्ट आप ए और बी और सी में अनुपात निकाल सकते हैं। जब ए का निकालेंगे तो एक कोफिशिएंट छिपा करके सात सत्ते उनचास कर लेंगे, जब बी का छिपाएंगे तो सात तरीके इक्कीस, और सी का निकालना हो तो सी का छिपा लेंगे तो सात तरीके इक्कीस। यहाँ पर अब इसी जो अनुपातों का योग आएगा इसी के बराबर पूरा मान होगा। अनुपातों का योग करेंगे दोस्तों उनचास ये आपका है और इक्कीस इक्कीस बयालीस है, बयालीस में उनचास जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा आपका इक्यानवे आ जाएगा। कितना आ जाएगा इक्यानवे। तो जो अनुपातों का योग है ये कितना के बराबर हो जाएगा अट्ठारह हज़ार दो सौ के बराबर। एक अनुपात का मान यहाँ से निकाल लेंगे दोस्तों, इसको काट देंगे दो दो सौ आ जाएगा। कितना आ जाएगा दो सौ। अब आपसे पूछा है ए की वैल्यू, किसकी वैल्यू ए की, तो ए में गुणा कर देंगे मतलब उनचास की <clears throat> value आपसे पूछ रहा है, तो उनचास में अगर गुणा करेंगे तो उनचास दूना के क्या होता है अंठानवे, उनचास दूना के अंठानवे, दो जीरो इसके पीछे चिपका देंगे, इतना रुपया मिलेगा किसको, ए को मिल जाएगा दोस्तों। आइए क्वेश्चन नंबर पाँच को भी देखने की कोशिश करते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच को देखेंगे, कह रहा बानवे सौ रुपया को एबीसी में इस प्रकार बांटा गया है कि ए और बी में कितने का अनुपात बता रहा है दोस्तों, पहले अनुपात निकाल लेते हैं। ए और बी में आपको दो संबंध तीन का अनुपात बता रहा है, कितना दो संबंध तीन का। इसके बाद कह रहा है कि बी और सी में आपका अनुपात कितने का है, पाँच संबंध सात का भी अनुपात दिया गया है। ठीक है, ये पाँच संबंध सात है, दो संबंध तीन है। और एबीसी में बांटना तो जाहिर सी बात है मुझे पहले तीनों का एक साथ अनुपात चाहिए एबीसी का, तो उसके लिए हमने क्या बताया था आपको उल्टा एन मेथड भी बताया है, फिलअप करके भी बताया है। तो दो संबंध तीन हो जाएगा, यहाँ पर पाँच संबंध कितना हो गया सात, उल्टा एन मेथड लगा लिया, पाँच दूना के दस, पाँच तिहाई पंद्रह और तीन सत्ते इक्कीस, ये आपका अनुपात आ गया।
बांटना कितने का था दोस्तों, तो बानवे सौ रुपया को बांटना, ध्यान दीजिएगा बानवे सौ रुपया को हमको बांटना है। कितना अनुपात में, इस अनुपात में, तो आप जोड़ दीजिए अनुपातों का जोड़, अनुपातों का जोड़ इस पूरे रुपये के बराबर हो जाएगा। तो ये 10 और 15 25 और 25 में <clears throat> एक जोड़ लेंगे तो 26 और 26 में 20 जोड़ लेंगे तो कितना हो जाएगा 46। तो ये 46 जो होगा आपके बानवे सौ रुपया के बराबर हो जाएगा। तो एक अनुपात का मान निकालेंगे, छियालीस गुना के बानवे होता है दो सौ रुपया, एक अनुपात का मान 200। पूछा आपसे क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, पूछा है बी का अनुपात, तो बी का अनुपात यहाँ पे कितना है यार पंद्रह, तो पंद्रह का अनुपात यदि निकालना है, एक अनुपात का मान 200 है तो पंद्रह का अनुपात मतलब बी का अनुपात ये निकालना है तो पंद्रह दूना के क्या हो जाएगा तीस, और दो जीरो चिपका लेंगे तो इतना तीन हज़ार रुपया किसको मिलेगा दोस्तों, बी को मिलेगा तीन हज़ार रुपया। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स को देख लेते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है दोस्तों, एक हलवाई ने अस्सी केजी लड्डू तैयार किया जिसे बेसन, घी और चीनी का अनुपात दिया हुआ है। अस्सी केजी लड्डू था पूरे दोस्तों, इसमें बेसन की बात कर रहा है, बेसन के बाद किसकी बात किया दोस्तों, घी की बात किया है, तो घी अनुपात देखना पड़ेगा ध्यान से, किसका पहले है किसका बाद में है, चीनी। इसी सीरियल में ये अनुपात दिया हुआ है आगे, दो Ratio तीन Ratio सात। अनुपातों का योग पूरे मान के बराबर होता है, इन्हीं अनुपात में मिला करके लड्डू बनाया गया है, तो दो तीन पाँच सात पाँच, दो तीन पाँच सात पाँच कितना हो जाएगा दोस्तों बारह, तो बारह का अनुपात कितना हो जाएगा अस्सी के बराबर हो जाएगा। बारह का अनुपात कितना के बराबर हो जाएगा अस्सी के। यहाँ से एक का अनुपात निकाल लेंगे दोस्तों तो क्या हो जाएगा अस्सी बटा कितना बारह, एक का अनुपात कितना हो जाएगा अस्सी बटा बारह, भाग देंगे कट जाएगा कट जाएगा, नहीं कटेगा कोई बात नहीं, आगे देखते हैं पूछ क्या रहा है। आगे कह रहा है <clears throat> कि बेसन और घी की मात्राओं का योगफल कितना है। हमने अभी शुरुआत में पहले क्वेश्चन बताया गया, अगर किसी दो अनुपातों का योगफल पूछेगा तो अनुपातों के जो अनुपात होगा उसको जोड़ लेंगे, पूरा मान निकाल के नहीं जोड़ने जाएंगे कि बेसन का मान निकालूं घी का मान निकालूं फिर दोनों को जोड़ूं, ऐसा कुछ नहीं करेंगे, अनुपातों को जोड़ के काम करेंगे। तो बेसन यहाँ पे घी यहाँ पे, देख रहे हैं बेसन यहाँ पे घी यहाँ पे, इसका मतलब आपसे क्या पूछ रहा है कि बेसन और घी के अनुपातों का, तो बेसन और घी का अनुपात कर देंगे तो तीन और दो कितना हो जाएगा पाँच। तो चलिए यहाँ पर आपसे पाँच का अनुपात पूछ रहा है, मतलब बेसन और घी का अनुपात पूछ रहा है, तो अस्सी बटा कितना हो जाएगा बारह, गुणते कितना हो जाएगा पाँच, काट दीजिए चार तिहाई बारह, चार से इसको काट देंगे तो कितना हो जाएगा बीस चौको अस्सी, बीस पच्चे सौ, यहाँ पे कितना हो जाएगा सौ, सौ बटा तीन भाग दे देंगे तो तैंतीस सही एक बटा कितना आ जाएगा तीन के जी आ जाएगा दोस्तों। तैंतीस सही एक बटा कितना आ जाएगा तीन के जी आ जाएगा दोस्तों। हम उम्मीद करते हैं कि ये बातें आपको समझ में आएगी। बहुत ही नॉर्मल से क्वेश्चन थे, किसी भी मान को दे करके विभाजन हम पढ़ रहे थे। देखें हेडिंग आपका था विभाजन, मतलब चीज़ों को बांटना हम पढ़ रहे थे, ठीक है। अभी तक हमने जो थे अनुपात निकालना सीख लिया, कोई मान दे करके कह रहा है उस अनुपातों में बांटने के लिए तो बांटना भी सीख लिया। अब आगे हम नेक्स्ट कॉन्सेप्ट देखेंगे, लेकिन नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। तबीयत ठीक नहीं है तो थोड़ी लंबी वीडियो नहीं खींच पा रहा हूँ। तो अब बात कर लेते हैं होमवर्क की। तो ये रहा आपका क्या होमवर्क आज का, तीन सवाल आपको दे रहे हैं होमवर्क में, कमेंट बॉक्स में करके तीनों के आंसर आप जवाब दीजिएगा। पिछले क्वेश्चनों का जवाब आप लोगों ने दिया था बहुत अच्छे तरीके से, ठीक उसी प्रकार से इनके भी जवाब आप दे दीजिएगा और फिर हम कमेंट में आपको करके बताएंगे किसका जवाब सही है और किसका जवाब गलत है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद।